Hello everyone, I am Anshu Agarwal. I hope आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है। और आज के वीडियो में हम लोग डिटेल में पूरी स्ट्रेटेजी की बात करेंगे जिससे आप टारगेट कर सकते हो 100 Percentile CAT 2022 में। और मुझे उम्मीद है कि अगर आपने ये स्ट्रेटेजी फॉलो कर ली है ना, सुनने में आसान लगेगा, लेकिन अगर आपने सही में इसको अच्छे से फॉलो कर लिया, प्लस जो जो टिप्स बताऊंगा वो वो फॉलो कर ली, तो आपके CAT में आराम से 95 प्लस Percentile आ जाएगा। और अगर आपने बहुत अच्छे से प्रैक्टिस की है ना, और आपने मॉक टेस्ट स्ट्रेटेजी भी आगे जब बात करेंगे अगले कुछ वीडियोस में वो अच्छे से फॉलो की, तो आप लोग आराम से 100 Percentile भी ला सकते हो, है ना। और 95 प्लस तो आराम से आ ही जाएंगे अगर ये स्ट्रेटेजी जो बता रहा हूँ अच्छे से फॉलो कर ली तो, ठीक है। तो पूरा प्लान डिस्कस करेंगे और किस मंथ तक कितना कोर्स हो जाना चाहिए ये वाली बात करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखना। और हाँ, जितने भी स्टूडेंट्स नए नए मेरे चैनल से ऐड हुए हैं उनको मैं बता देता हूँ कि मेरे चैनल पे आपको CAT, ध्यान से देखना, XAT, IIFT, CMAT, SRCC, इन सबके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सॉल्यूशन, टफ से टफ क्वेश्चन के सॉल्यूशंस बहुत इजी तरीके से समझाए हुए हैं मैंने। तो इनको आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके आराम से फॉलो कर सकते हो, ठीक है। चीज़ में आ गई है ना, इतना ध्यान रखना, ठीक। प्लस अगर अभी तक आपने हमारा कोर्स परचेस नहीं किया है तो आप हमारी वेबसाइट www.catipmat.com पे जाके परचेस कर सकते हो, क्लियर, ठीक। अब देखिए आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्वांट की स्ट्रेटेजी, LRDI की स्ट्रेटेजी और वर्बल एबिलिटी की स्ट्रेटेजी। देखो कोविड के कारण पिछले कुछ दो साल से नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम हुए और टाइम ड्यूरेशन टू आवर्स की हो गई है इंस्टेड ऑफ थ्री आवर्स, है ना। थ्री आवर्स का जब पेपर होता था तब क्या होता था, दो स्लॉट में पेपर होता था, है ना। थ्री आवर्स का, टू आवर्स का जब से पेपर चालू किया है इन्होंने तो थ्री स्लॉट्स में पेपर ले रहे हैं एक ही दिन में, ठीक है। चीज समझ में आई। अभी हम मान के चलते हैं कि थ्री आवर्स का पेपर होगा, ठीक है। टू आवर्स का हुआ तो अच्छा ही है आपके लिए, है ना। थ्री आवर्स के हिसाब से तैयारी करो। तो पहले आपको पता होना चाहिए कि कौन से सेक्शन में कितने क्वेश्चन आते हैं। तो क्वांट में देखो आते हैं थर्टी फोर क्वेश्चन, LRDI में आते हैं थर्टी टू क्वेश्चन और वर्बल एबिलिटी में भी thirty four questions. Total three hours में इतने इतने क्वेश्चन आते हैं, ओवरऑल क्वेश्चन हो जाते हैं हंड्रेड, क्लियर। अगर टू आवर्स का पेपर होता है अगर, ठीक है, तो इस बार जैसे आया था वैसे ही अगले साल भी आएगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा। अगर टू आवर्स का पेपर आता है तो वर्बल एबिलिटी में आपके आएंगे ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चंस, क्वांट में आए थे इस बार ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस और LRDI में आए थे ट्वेंटी टू क्वेश्चंस, ठीक है, क्लियर। तो ये चीज़ समझ लेना। और टाइम फिक्स रहता है इसमें, पर सेक्शन वन आवर रहता है, और अगर टू आवर्स का पेपर होगा तो पर सेक्शन आपको फोर्टी मिनट्स मिलेंगे, है ना। तो फोर्टी थ्री से वन ट्वेंटी टू आवर्स का, ठीक है, चीज़ समझ में आ गई। अब आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, ये सब तो बात की बातें हैं। आखिरी के दो तीन महीने, यानी जैसे मान लो CAT का एग्जाम होता है नवंबर के लास्ट संडे को, जो भी लास्ट संडे होता है नॉर्मली CAT का एग्जाम उसी संडे को होता है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में भी आप डेट देख लेना, है ना, कमेंट पे बताना कि किस डेट को आपको लग रहा होना चाहिए। ट्वेंटी ट्वेंटी टू में नवंबर में देख लेना लास्ट संडे कौन सी डेट को है, है ना, कमेंट में बताना कि क्या डेट आई। तो इस बार भी CAT 2022 उम्मीद है कि उसी दिन होगा। क्लियर है? देखा, छोटी छोटी मगर मोटी बात है। और ध्यान रखना CAT का जो भी संडे होता है लास्ट नवंबर का लास्ट संडे और दिसंबर फर्स्ट वीक में जो भी संडे आएगा, ठीक है, तुरंत नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक हो जाता है आपका आईएफटी। अच्छा ये चीज़ नहीं पता हो तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो तीन जो मेन एग्जाम है, CAT, XAT, आईआईएफटी, इनका फिक्स है, इसमें कभी ऐसे इशू आते नहीं है, इंस्टेड कुछ अलग ही कुछ रीजन ना आ जाए। CAT होगा आपका नवंबर लास्ट संडे, ठीक है। XAT होता है जनवरी फर्स्ट संडे, है ना, जनवरी ये नहीं, ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में पहुंच जाएगा, ठीक। और आईएफटी जो भी होगा ये होगा दिसंबर फर्स्ट संडे, ये फिक्स है, है ना। क्लियर? छोटी छोटी बहुत सारी चीजें आज आपको पता चलेंगी, ठीक। इतना ध्यान में आ गया, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं क्वांट की। देखो अभी हमारे पास काफ़ी टाइम है, ठीक है, मान के चलें कि जनवरी भी है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर भी एंड में होता है, ठीक है। तो इलेवन मंथ्स हैं और CAT की प्रिपरेशन अगर आपकी मैथ्स थोड़ी सी वीक है तो फोर टू फाइव मंथ्स में आराम से कर सकते हो, और मैथ्स अच्छी है तो टू टू थ्री मंथ्स में भी आपकी CAT की प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है। तो आज का वीडियो सबके हिसाब से ध्यान से सुनना, ठीक है। मैथ्स में आपको अभी फिलहाल एक टारगेट बना लो, आप मार्च एंड या मैक्सिमम अप्रैल एंड, यहां तक आपका कोर्स खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है। कोर्स आपको कंप्लीट कब तक करना है? मार्च एंड या अप्रैल एंड तक, एक महीने का पूरा पूरा डिफरेंस दे दिया है ना। टाइम टेबल हमेशा अपने हिसाब से बनाना चाहिए। मैं नंबर ऑफ डेज बता देता हूँ मोटा मोटा कौन से टॉपिक में कितने दिन लगेंगे। टॉपिक लिखना हो तो लिखते जाना। सबसे पहले हम बात करें नंबर सिस्टम की। इस बार XAT में अच्छे खासे क्वेश्चन आए थे नंबर सिस्टम से, नंबर सिस्टम में सब टॉपिक आपके आ जाएंगे, like unit digit, double digit, factor theory, remainder theorem, base system, H C F L C M, है ना, ट्रेलिंग जीरोस, है ना, और भी कुछ अगर मेरे से छूट गया हो तो ये सब समझ गए, पूरे ये नंबर सिस्टम में आ जाएंगे टॉपिक्स। इसमें आपको मैक्सिमम ट्वेंटी डेज देने हैं, तो अगर आप ट्वेंटी डेज में ये टॉपिक कंप्लीट कर लेते हो आराम से हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे से आपका नंबर सिस्टम ट्वेंटी डेज में हो सकता है। फिर से बता देता हूँ, शुरुआत से देखना है, नंबर ट्री देख लो, अब मैं पूरा डिटेल में बता रहा हूँ। नंबर ट्री देख लिया, फिर डिविजिबिलिटी रूल देख लेना, फिर ये सब देख लेना कि प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है, परफेक्ट नंबर्स क्या होते हैं, है ना, ये सब। फिर यूनिट डिजिट, डबल डिजिट, ठीक है, यूनिट डिजिट डबल डिजिट क्या, ट्रेलिंग जीरोस, फिर फैक्टर थ्योरी। फैक्टर थ्योरी में थोड़ा टाइम लगेगा, एक दिन का पूरा टाइम कम से कम देना। फैक्टर थ्योरी क्या है, remainder theorem, H C F L C M, ठीक है। लास्ट नॉन जीरो डिजिट, ये छोटे छोटे कुछ टॉपिक्स होते हैं, सक्सेसिव डिवीजन, तो टेन टू इलेवन अप्रॉक्स सब टॉपिक्स इसमें होंगे। तो ट्वेंटी डेज में इसका आप आराम से अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हो। सेकंड हम आते हैं अर्थमेटिक पे। अर्थमेटिक में आपके जो टॉपिक्स आएंगे लिख लो, ये आएंगे ratio, average, percentage, profit and loss, S I C I, mixtures and alligations, time and work, time speed distance. Eight topics हैं। इसमें टाइम स्पीड डिस्टेंस को अभी हटाओ, बचे सेवन। तो देखो रेशो, एवरेज लिखते आना, percentage, profit and loss, percentage, profit and loss, S I C I, यानी यहाँ तक जो मैंने बोला एस आई सी आई तक, ये आप कर सकते हो टेन डेज में, ठीक है। फिर time and work, partnership, mixture alligation, time and work, partnership, mixture alligation, कमी टॉपिक बोलें, ये अगले टेन डेज में। जानबूझ के मैं दिन ज़्यादा बता रहा हूँ, मान लो कि अगर रेशियो, एवरेज, परसेंटेज इन सब में दस दिन से ज़्यादा लग गए तो टाइम एंड वर्क और मिक्सचर में उसको कंपनसेट कर लेना। तो टोटल ट्वेंटी डेज में ये दोनों चीज़ें हो सकती हैं। फिर आप बात करो टाइम स्पीड डिस्टेंस की। टाइम स्पीड डिस्टेंस, हमारे वीडियो कोर्स में मैथ्स के मैंने टाइम स्पीड डिस्टेंस के ही अकेले इलेवन या ट्वेल्व वीडियोस लिए हैं। नंबर सिस्टम के I think twenty approx videos हैं, बहुत सारे वीडियो और डिटेल में सब कवर किया है। खैर अभी उसका प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ तो वापस इस पर आ जाओ, नहीं तो आपको लगेगा प्रमोशन कर रहा है। टाइम स्पीड डिस्टेंस में देखो बहुत सारे टॉपिक होंगे। एक तो बेसिक है ना, speed is equal to distance upon time, है ना, ये सब इस पर क्वेश्चन हो गया। फिर रिलेटिव स्पीड, फिर वो थोड़ा लेट हो गया, स्पीड बढ़ा दी, जल्दी पहुंच गया, इस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। रिलेटिव स्पीड मैंने बताई दी। फिर एवरेज स्पीड, फिर ट्रेन एंड बोट्स पे आ गया, बोट में भी थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन बन जाते हैं। फिर रेस हो गया, रेस पे अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं, बोट सिस्टम बता दिया। और एक टू एंड फ्रो मोशन, ये टोटल छः एक टॉपिक है, ठीक है। फिर क्लॉक भी इसमें अगर आप चाहो तो ऐड कर लो।
तो मेरा मानना है इसमें आराम से करना, क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और CAT में आएगा ही आएगा, है ना। इसमें आप टेन डेज आराम से दे सकते हो, ठीक है। तो देखो नंबर सिस्टम और अर्थमेटिक मिला के अभी तक हमारे कितने दिन हो गए, फिफ्टी डेज, ठीक है, फिफ्टी डेज। अभी तक मैंने आपको फिफ्टी डेज का प्लान बता दिया क्वांट में, ठीक है। अर्थमेटिक भी हो गया हमारा। अब हम थर्ड नंबर पे आते हैं अलजेब्रा। अलजेब्रा का देखो ऐसा है, अगर पेपर टफ आया तो अलजेब्रा का वेटेज बढ़ जाएगा, ठीक है। पेपर इजी आया तो अर्थमेटिक का वेटेज बढ़ता है, ठीक है। अलजेब्रा में क्या क्या आ जाता है आपका, linear equation, quadratic equation, polynomials, लिखते जाना जो जो बोल रहा हूँ। Linear equation, quadratic equation, polynomials, inequality, log, function, function basic level का रहता है, है ना। लॉग फंक्शन हो गया, इनइक्वालिटी हो गया। देन इधर आप आ जाओ प्रोग्रेशन पे, तो प्रोग्रेशंस में A P, G P, H P, ठीक है, स्पेशल सीरीज कर लेना, क्वेश्चन आएगा ही आएगा, है ना। ये सब हो गया इनइक्वालिटी, प्रोग्रेशंस। फिर परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन तक आप कर सकते हो, ठीक। ग्राफ भी कर लेना, ठीक। क्या बताया, linear equation, quadratic equation, polynomials, इसमें आप दे दो सेवन डेज, ठीक है। फिर लॉग, फंक्शन, इनइक्वालिटी, इसमें आप दे दो सेवन डेज। एपीजीपी में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, एपीजीपी एचपी, इसमें आप दे दो सेवन डेज, है ना। तो ऊपर नीचे एक एक दो दो दिन करके ये सब हो जाएगा बैलेंस, क्योंकि इसमें आपको सेवन डेज से कम भी लग सकते हैं लॉग वाले में, ठीक है। फिर परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन ये कर लेना, क्योंकि इसका कंसेप्ट एलआर में भी यूज हो सकता है। इसको नाइन डेज में जानबूझ के दे रहा हूँ ताकि ऊपर कुछ हो। तो टोटल देखो थर्टी डेज का ये प्लान बना दिया मैंने अलजेब्रा। तो देखो फिफ्टी डेज पहले हो गए थे, प्लस एक महीना आप पूरा दे सकते हो, ठीक है। इसमें बहुत डिटेल में बता रहा हूँ, जिनकी मैथ्स तेज है तो वो एट्टी की जगह यही काम सिक्सटी डेज में कर सकते हैं। ये मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिनको लगता है उनकी मैथ्स अच्छी नहीं है, ठीक। अब हम आप हमारे आखिरी पार्ट पे आते हैं, मेंसुरेशन ज्योमेट्री पे। फोर्थ है हमारा मेंसुरेशन एंड ज्योमेट्री। इसमें बहुत डिटेल में करना, इसमें आप आराम से ट्वेंटी डेज में कंप्लीट कर लो इसको। मेंसुरेशन ज्योमेट्री ट्वेंटी डेज में बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, आप चाहो तो टेन डेज में भी आराम से हो सकता है, लेकिन ट्वेंटी डेज। इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री भी बेसिक्स कर लेना, है ना, कोऑर्डिनेट के भी बेसिक एकदम कर लेना, पैरेलल लाइन की इक्वेशन, परपेंडिकुलर लाइन की इक्वेशन, है ना, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स, बस इतना सा। तो ट्वेंटी डेज में आपका मेंसुरेशन ज्योमेट्री हो सकता है। तो देखो पूरा मैंने हंड्रेड डेज का आपको एक प्लान बना दिया मैथ्स का, है ना।
100 डेज। अब 100 डेज आप जिस भी दिन ये वीडियो देख रहे हो वहां से लेके अगर आपकी मैथ्स अच्छी नहीं भी है, आप 100 डेज में मैथ्स पूरी कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, चीज समझ में आ गई। अब 100 डेज का मोटा मोटा मैं बोलूं 3 मंथ्स होते हैं, है ना, थ्री एंड हाफ बोल दो, ठीक है, मोटा मोटा 5 दिन और ले लो, ठीक है। अब देखो अगर आपने जनवरी पूरा निकल भी गया आपका, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल और मिड अप्रैल तक आपका कोर्स हो जाएगा, नहीं मिड मई तक आपका कोर्स आ जाएगा, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मिड मई तक, मिड मई तक भी जाए तो भी ठीक है। और अगर अभी आप वीडियो देख रहे हो जनवरी में ही, तो देखो पूरा जनवरी बचा हुआ है, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल एंड तक हो सकता है। मेरे हिसाब से अगर अभी भी आप चलोगे, है ना, तो आप अप्रैल एंड तक कोर्स कंप्लीट कर सकते हो। या जिस भी दिन आप ये वीडियो देख रहे हो, हो सकता है कि कई आप में से कई बच्चे ये वीडियो 2 महीने बाद देखें, तो भी वो ध्यान रखना, डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। 100 डेज अगर आपके पास हैं तो आपकी क्वांट बहुत अच्छी आप कर सकते हो और इस लेवल की, सॉरी, इस लेवल की अच्छी कर सकते हो कि आपके 100 Percentile क्वांट में आ जाए। ठीक, ठीक है। अब हम बात करते हैं एल आर डी आई की। देखो ये जो 100 डेज का प्लान है, इन्हीं 100 डेज में आपको एल आर डी आई और वर्बल भी करनी है। एल आर डी आई में कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले आप एक 30 डेज का प्लान बनाओ, रोज 1 घंटा भी दोगे तो चलेगा। 30 डेज में आप पूरा एल आर के बेसिक कर डालो। बेसिक्स क्या होते हैं, जैसे क्यूब से related questions, cube cutting, cube colouring, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड, है ना, ब्लड रिलेशन, ये सब अरेंजमेंट, सर्कुलर अरेंजमेंट, सबके बेसिक बेसिक कर डालो। सिमिलरली डीआई के भी बेसिक कर डालो। डीआई के बेसिक्स में क्या हो जाएगा, bar graph, line graph, pie chart, mix graph, सबके बेसिक की कौन से टाइप के ग्राफ को कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है, इतना कर लिया। प्लस जैसे ही 30 डेज हो जाए तब से लेके टिल CAT, टिल CAT आपको कुछ भी नहीं करना है। डेली एक सेट करना है एलआर का और डेली एक सेट करना है डीआई का। अगर आपने ये एक रूल बना लिया कि रोज मुझे एक सेट एलआर का एक सेट डीआई का करना है, सिर्फ एक एक ही, सुनने में आपको लग रहा हो कितना आसान काम है, लेकिन जब करने बैठोगे रोज अगर कर पाए तो आप विश्वास करो कि एल आर डी आई में भी आपके 98, 99 या 100 Percentile तक जा सकते हो, ठीक है। इसमें भी हमारा वीडियो कोर्स बहुत शानदार है, लेकिन उस पर अभी लेना हो तो आप ले सकते हो, लेकिन आप खुद से भी ये प्रैक्टिस करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, एल आर डी आई में मेन चीज़ एक आपको बता दूं, अभी तो नहीं, अप्रैल एंड तक, मेरे ख्याल से मई से आप लोग मॉक टेस्ट चालू कर देना, तब मैं एक नया वीडियो और बना दूंगा। मॉक टेस्ट के थ्रू इसमें प्रैक्टिस करना।
ठीक है, क्योंकि एल आर डी आई में मेन चीज़ होती है टाइम लिमिट, है ना। नॉर्मली क्वेश्चन तो बन ही जाते हैं, लेकिन क्या होता है जब वो CAT में 40 मिनट में करने को आएगा तब बने, तब मेन बात है, ठीक है। तो टाइम लिमिट में करोगे तो फायदे में रहोगे, क्लियर। तो ध्यान रखना इसमें टाइम लिमिट में क्वेश्चंस करना। तो मॉक टेस्ट जब चालू हो जाएंगे, आप किसी भी इंस्टीट्यूट जाते हो तो कोशिश करना कि मॉक टेस्ट के थ्रू इसमें अच्छी प्रैक्टिस आप कर पाओ। अब हम आते हैं वर्बल एबिलिटी। वर्बल एबिलिटी में ध्यान देंगे, अगर सिर्फ हम CAT के आज वीडियो बना रहे हैं तो CAT के लिए, CAT देखो सिर्फ दो ही चीज़ों पे ध्यान देता है, वैसे तीन चीज़ें बोलनी चाहिए, एक आरसी, एक पैराजम्बल और एक क्रिटिकल रीजनिंग या ऑड वन आउट। ये तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अगर 34 नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं तो देखो 25 क्वेश्चन तो रहेंगे इसमें आरसी के, प्लस बचे हुए जो 9 रहेंगे, 5 प्लस 4 ले लो, 5 पैराजम्बल, 4 क्रिटिकल रीजनिंग और ऑड वन आउट से रिलेटेड, या 26 क्वेश्चन भी आएंगे। तो इसमें मेजर पार्ट किसका रहेगा, आरसी का मेजर पार्ट। 16-17 क्वेश्चन तो आई थिंक इस बार भी थे, है ना, प्लस वही पैराजम्बल प्लस क्रिटिकल रीजनिंग। तो मेन चीज ध्यान रखो तो क्या है, आरसी। आरसी करने के लिए एक ही चीज मेरी अगर आप मान लो तो ही बहुत अच्छा है, ठीक है। इधर उधर के ज्ञान बिल्कुल मत लेना। मैंने देखा है कई लोग बोलते हैं कि ऑप्शन से करो ये वो, बिल्कुल नहीं, नॉलेज बढ़ाओ। तो देखो एक ये मेरा तरीका मान लिया, देखो ये मेरा तरीका कई लोगों ने माना है और उनके CAT में 95 प्लस Percentile से वर्बल में आए हैं, लेकिन उन्हीं क्या है जिन्होंने तरीका माना है। आप डेली न्यूज़पेपर जरूर पढ़ो, ये नॉवल वॉवल छोड़ो, साइड में रखो, अगर पढ़ते हो तो अच्छी बात है, लेकिन न्यूज़पेपर तो पढ़ना ही है, भले ही नॉवल पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो, न्यूज़पेपर डेली पढ़ो, खास तौर से एडिटोरियल। अगर आपको हिंदू टफ लगता है पढ़ना तो आप कोई भी पेपर पढ़ सकते हो, लेकिन पढ़ो, बस वो इंग्लिश में होना चाहिए। जिसन में न्यूज़पेपर डेली पढ़ो, डेली पढ़ो, बस पढ़ते रहो। और ये आपके रूटीन में होना चाहिए कि सुबह उठते से ही न्यूज़पेपर पढ़ना है। अगर आपने डेली 1 आवर की रीडिंग की, ये एक नियम बना लो, 1 आवर की रीडिंग करनी है आपको रोज, है ना, ये करना ही है, करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। वो सुबह उठते से ही कर लो अगर मॉर्निंग में, तो बहुत ही बेस्ट हो जाएगा, है ना। मॉर्निंग में आप पेपर पढ़ने की आदत डालो, और मोबाइल ऐप के थ्रू मत पढ़ना, आप पेपर मंगा लो, उसमें ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ये हो गया। प्लस अगर आज से ही चालू करना हो एक चीज़, आज से टुडे टू टिल CAT, एक नियम बना लो, टुडे टू टिल CAT, है ना, रोज बोलते हैं जाना ये, है ना, डेली 1 आवर सी।
और ये आपको सॉल्व करना है एक आरसी रोज ऑनलाइन ऑन स्क्रीन। ये बुक से सॉल्व मत करना क्योंकि आपको ऑनलाइन पढ़ के सॉल्व करने की आदत होनी चाहिए। ये एक नियम बना लो, आप देखना ड्रास्टिक चेंज आएगा, ठीक है। इसमें एक मैं डिटेल में वीडियो आगे और बनाऊंगा आरसी से रिलेटेड, ठीक है। अभी के लिए बस इतना समझ लो, ठीक। चीज समझ में आ गई। प्लस पैराजम्बल और वो क्रिटिकल रीजनिंग अपने आप हो ही जाएगा। पैराजम्बल्स भी जब आपको टाइम मिले, एक उसको पूरा सेवन डेज का टाइम देना, सेवन डेज पैराजम्बल पे नॉन स्टॉप। वो कोशिश करना थ्री हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस कर डालो। जिस भी दिन आपने सेवन डेज लगातार यानी कुछ कर लिए, पैराजम्बल के थ्री हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस लगा लिए, आप समझ जाना अब आपकी इसमें कमांड हो ही जाएगी, ठीक है। चीज़ समझ में आ गई। इस तरीके से अभी आपको प्लानिंग करनी है। तो ओवरऑल अगर मोटा मोटा देखें, थैंक यू अभी दो मिनट से करता हूँ। ओवरऑल अगर हम मोटा मोटा देखें तो आप एक हंड्रेड डेज का प्लान बनाओ, hundred days, hundred days hundred percentile, ठीक है। क्या है, अच्छा वाह सही निकल गया मुंह से, हंड्रेड डेज हंड्रेड Percentile लिख लो अपने रूम वूम जहाँ पे भी। सौ दिन अगर मेरे हिसाब से दे दिए, सौ Percentile के आप रेंज में पहुंच जाओगे अच्छे से अगर मेहनत कर ली तो, ठीक है। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, है ना। काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की, डिटेल में की। और हाँ, आप कमेंट सेक्शन पे और भी कुछ पूछना तो मैं उसका भी रिप्लाई करने की आपको कोशिश करूँगा, ठीक। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video.